और इसमीच एक और बड़ी खबर आपको बताएंगे आयोध्या से है जहाँ पार आपको बतादे कि 22 जनवरी को होनी है रामलला की प्राणपतिष्ठा और उससे पहले अनुष्ठान लगतार जानी है 16 जनवरी सानुष्ठान की प्रक्रिया शुरू हो चुकि आज प्राणपतिष्ठा अनुष्ठान का तीसरा दिन है आज गडेश अंबिका पूजन होनी है इसके पहले आपको याद होगा कल कैसे भव्य कलश यात्रा निकाली गई उस कलश यात्रा में हजारों शधालू शामिल हुए महिलाएं अपने सर पर कलश लेकर मंदिर पहुँच में जल लेकर सर्यू का जल लेकर राम मंदिर पहुँचे और आप आज गडेश अंबिका पूजन होगे और उसके साथ ही 22 जन्वरी को राम लला प्राणपतिष्ठित हो जाएंगे